हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का ऑनलाइन क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं रसायन शास्त्र chemistry का आपका जो पेपर 18 मार्च को है। पेपर का पूरा सॉल्यूशन हम इस वीडियो में देखेंगे। 18 मार्च का सी सेट है, ये सेट सी का पूरा सॉल्यूशन मैं करवाने वाला हूँ। तो स्टूडेंट्स जल्दी से जो दोस्त हमारे लाइव क्लास में जुड़ चुके हैं जुड़ जाइए और इस क्लास को अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए। चलिए स्टूडेंट्स, बिना देर किए हम इस लाइव क्लास को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। सब्सक्राइब करने से क्या होता है कि आगे भी इसी प्रकार अपडेट आपको मिलती रहती है। चलिए स्टूडेंट्स, अब समय न लेते हुए स्टार्ट करते हैं। पूरा सॉल्यूशन आपको बताया जाएगा, लास्ट तक दे, देखिएगा वीडियो को और अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। चलिए तो बिना देर किए हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्रमांक पहला, 70 नंबर का पूरा पेपर आपका छपेगा। हिमांक वो अवनयन स्थिरांक के एप की इकाई है। तो इसकी जो इकाई होगी वो होगी के के जी एम ए एल की घात माइनस एक, राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, आदर्श विलयन के लिए असत्य है। तो आदर्श विलयन के लिए इनमें से कौन सी बात असत्य है? ऑप्शन आ, ऑप्शन बा, ऑप्शन साह और ऑप्शन दा। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सा। अगला प्रश्न देखेंगे, विद्युत अपघट्य की सांद्रता बढ़ाने पर विद्युत चालकता घटती है, बढ़ती है, अपरिवर्तित रहती है। आ ऑप्शन, बा ऑप्शन, सा ऑप्शन या द ऑप्शन। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बढ़ती है, बा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। अगला प्रश्न, एनोड पर सदैव होने वाली प्रतिक्रिया है। तो एनोड पर सदैव होने वाली जो प्रतिक्रिया है वो है ऑक्सीकरण। क्वेश्चन नंबर पाँच, के फोर कोष्टक में ए पी और सी एन इंटू सिक्स कोष्टक बंद केंद्रीय धातु आयन की समन्वय संख्या है। तो इसकी जो समन्वय संख्या हो जाएगी वो हो जाएगी छः, छः राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, E D T A ligand है, एक दंती, द्विदंती, त्रिदंती या षष्ठ दंती। तो इसमें आपका हो जाएगा उत्तर षष्ठ दंती, लास्ट वाला ऑप्शन आपका राइट होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से आयोडोफार्म परीक्षण नहीं देगा। तो निम्नलिखित में से आयोडोफार्म परीक्षण नहीं देगा, एथेनॉल, एथेनॉल या एथेनॉल या एसीटोन, क्या नहीं देगा? तो ये नहीं देगा, मेथनॉल नहीं देगा। अगला प्रश्न है रिक्त स्थान के रूप में जितने भी दोस्त लाइव क्लास में जुड़ रहे हैं आप लोग बहुत अच्छा स्कोर करोगे यदि आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं। स्टूडेंट्स, पूरा क्वेश्चन पेपर आपका छपता है जो बताया जाता है उसमें से, लेकिन आप क्या करते हैं शुरू में देखते हैं और भग जाते हैं। तो कौन कौन दोस्त वीडियो को अभी तक देख रहा है कमेंट बॉक्स में बताइए जल्दी से जल्दी से, ताकि आपका नाम हम तक पहुंच सके। हाँ, प्रथम कोटि अभिक्रिया की अर्ध आयु के सांद्रता पर निर्भर नहीं करती, तो इसमें आ जाएगा अभिकारक। पहला वाला जो खाली स्थान है इसमें सही उत्तर आप लिखेंगे अभिकारक, अभिकारक सही होगा। C U square plus ion का जलीय विलयन होता है, तो इसका जलीय विलयन होता है रंगीन, रंगीन आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, K two C R two O seven में क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या होती है, तो प्लस सिक्स होती है, प्लस सिक्स होती है। एस एन वन अभिक्रिया चरण या चरणों में संपन्न होती है, यहाँ पर आपका हो जाएगा दो चरणों में, दो चरणों में संपन्न होती है। एथेनॉल जल में के कारण घुल जाता है, तो हाइड्रो, हाइड्रोजन बंध के कारण क्या कर जाता है, घुल जाता है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हाइड्रोजन बंध के कारण क्या कर जाता है, घुल जाता है। अगला प्रश्न, एथेनॉल जल में के कारण घुल जाता है। फिनॉल एथेनॉल की तुलना में अधिक होता है, अम्लीय। कैसा होता है? अम्लीय होता है। अगला प्रश्न, अमीनो अम्ल में कार्बोक्लिस, कार्बोक्सिलिक, क्लिसिलिक समूह एवं दोनों उपस्थित होते हैं, तो कार्बोक्सिलिक समूह एवं दोनों उपस्थित होते हैं, तो इसमें आपका एनिल एमिन होगा, एमिन आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। तो अमीनो अम्ल में कार्बोक्सिलिक समूह एवं दोनों उपस्थित होते हैं।
जोड़ी के रूप में देखेंगे। उत्प्रेरक, उत्प्रेरक आप मिलाएंगे तो इसको आप मिलाएंगे सक्रिय ऊर्जा, उत्प्रेरक को मिलाएंगे आप सक्रिय ऊर्जा। और प्रतिचुंबकीय इसको मिलाओगे जे एन स्क्वायर प्लस। और कार्बिल एमिन अभिक्रिया इसको आप मिलाओगे प्राथमिक एमिन से, प्राथमिक एमिन आपका सही उत्तर होगा। चीनी, चीनी को आपको मिलाना है, चीनी को और डाइसेकेराइड, डाइसेकेराइड से मिला लीजिए। और ग्लूकोज, ग्लूकोज को आप मिलाओगे मोनोसेकेराइड। और कैंसर की दवा, तो कैंसर की दवा को मिलाओगे सिस्प्लेटिन। और उभयधर्मी लिगेंड इसको आप मिलाओगे सी एन से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, एक शब्द में उत्तर देना है। चलिए तो इसका भी सॉल्यूशन देख ही लेते हैं। ग्लाइकोसिडिक आबंध किसे कहते हैं? तो ग्लाइकोसिडिक आबंध किसे कहते हैं? तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा, मैं सिर्फ बोलूँगा क्योंकि उत्तर जो है बड़े-बड़े हैं। मोनोसेकेराइड के दो अणु ग्लूकोसिडिक बंध द्वारा आपस में जुड़ते हैं, ये इसका उत्तर है। वापस वीडियो को पीछे करके सुन लेना। जलीय विलयन में C two H five N H two और एन एच टू में अधिक क्षारीय कौन है? तो यहाँ पर जो अधिक क्षारीय है वो ये वाला अधिक क्षारीय है, ऐसा लिख लेना। अगला, द्वितीयक एवं तृतीयक, तृतीयक, अ, एमीन में अंतर करने के लिए किस अभिकर्मक का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर हो जाएगा हिंसबेर्ग, हिंसबेर्ग, यहाँ पर हिंस, हिंसबेर्ग अभिकर्मक का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न चौथा, ज्विटर आयन को परिभाषित कीजिए। तो ज्विटर आयन एक द्विध्रुवी अमीनो अम्ल का रूप है। अगला प्रश्न, डाई एजोकरण क्या है? तो प्राथमिक अम्ल को नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया करने पर डाई एजो लवण बनता है। वीडियो को पीछे करके सुन सकते हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम लिखिए। तो इसका रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक अम्ल इसका रासायनिक नाम होता है। अगला प्रश्न है, ये कोण जैसे कि त्रिभुज जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर, टी एवं त्रिभुज शून्य में संबंध लिखिए। तो इसका जो संबंध होता है वो देखिए यहाँ पर ऐसा कैसा अपन बनाना पड़ेगा, ऐसा, और इसमें टी लगाना पड़ेगा, टी बराबर बराबर में आपको नौ चार बटा नौ करना पड़ेगा और फिर आपको ऐसा बनाना पड़ेगा और फिर शून्य लिखना पड़ेगा। ये इसमें क्या होगा, संबंध होगा। क्वेश्चन नंबर पहला, एक हजार ग्राम विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को कहते हैं, तो इसको कहते हैं मोललता। अगला क्वेश्चन, एक फेराडे विद्युत का मान होता है, तो कितना होता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाइए और अगला क्वेश्चन है, आणविकता का सही मान है, तो सही मान हो जाएगा एक बटा तीन। जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं करा है, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि वीडियो आपको मिल सके। अगला क्वेश्चन, ऑक्सीकरण संख्या होगी, इसका जो ऑक्सीकरण बनेगा उसकी जो संख्या होगी कितनी होगी, शून्य। राइट आंसर लगाएंगे शून्य। निम्न यौगिक रजत चूर्ण के साथ गर्म करने पर एसीटिलीन देता है, तो ये देता है C H L three, C H L three आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप, मीरबेन का तेल, जो मीरबेन का तेल होता है वो नाइट्रोबेंजीन, नाइट्रोबेंजीन आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए <clears throat> सातवां वाला, विटामिन बी वन है, तो ये जो होता है वो होता है राइबोफ्लेविन, आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे रिक्त स्थान के रूप में, पहला क्वेश्चन खाली स्थान के रूप में है, किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर अभिकारकों के सांद्रण के होती है, तो यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर अनुक्रमानुपाती। क्या लिखोगे, अनुक्रमानुपाती, अनुक्रमानुपाती। अगला क्वेश्चन, मेथिल एनिन अमोनिया से क्षारीय है, अधिक, अधिक आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, प्रोटीन का बहुलक है, तो एमिनो अम्ल, जो प्रोटीन होता है उसका बहुलक होता है एमिनो अम्ल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सैंडमेयर अभिक्रिया का उत्पाद, तो यहाँ पर होगा आपका हेलो बेंजीन।
हेलो बेंजीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्राथमिक अल्कोहल की वाष्प को गर्म एलुमिना पर प्रवाहित करने पर बनता है ईथर। ईथर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कार्बिल अमीन परीक्षण केवल अमीन देते हैं। तो छठा क्वेश्चन का उत्तर होगा one degree amine, one degree amine. अगला क्वेश्चन है, विकृतीकरण प्रोटीन की संरचना को प्रभावित नहीं करता। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा प्राथमिक, प्राथमिक आपका उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं और यहाँ पर सही जोड़ी के रूप में देखेंगे, सही जोड़ी मिला लीजिएगा। सही जोड़ी बनाना है नारंगी ध्रुव, नारंगी ध्रुव को आप मिलाओगे तो इसको मिलाओगे C R O two C L two से, और क्लोरोफिल को आप मिलाओगे मैग्नीशियम से, और कार्बोनिल क्लोराइड को आप मिलाओगे, अ, फास्फीन गैस से, और सिक्का धातु को आप मिलाओगे कॉपर सिल्वर से, और उदासीन सिगेंट को आप मिलाओगे सी ओ से, और सरसों के तेल के समान गंध तो इसको आप मिलाओगे मेथिन आइसोथायोसाइनेट, और लास्ट वाला हमारा इसमें बचा है, अ, इसको आप मिला लीजिए जिगल नाटा उत्प्रेरक से। अगला क्वेश्चन चौथा वाला देखेंगे, जोड़ी हो गई, स्क्रीनशॉट ले लेना, पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विलयन के 10 की घात छः भाग में विलेय की ग्राम में मात्रा क्या कहलाती है? तो ये क्या कहलाती है? रेडॉक्स कहलाती है। रे इसका तो आपका पहले वाले क्वेश्चन का हो जाएगा पीपीएम, दूसरे वाले में आपका हो जाएगा रेडॉक्स अभिक्रिया, रेडॉक्स अभिक्रिया, और तीसरे वाले में डीऑक्सीराइबोस हो जाएगा, और चौथे वाले में आपका राइट आंसर होगा टालेन अभिक्रमक। ध्यान रखिएगा टालेन अभिक्रमक, ठीक है। अब उसके बाद में देखिए इन सभी क्वेश्चनों के उत्तर। अब ये जो क्वेश्चन है पूरा पेपर का, तो साथियों, इस वीडियो में हमने पूरे के पूरे चौंसठ ऑब्जेक्टिव को देखा है। यहाँ से बहुत सारे ऑब्जेक्टिव आपके पेपर में आ सकते हैं, अच्छे से पढ़ लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। जो दोस्त चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको आगे भी अपडेट मिल सके। और आपको कोई भी महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। ये जो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है ये आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आगे भी अपडेट मिलती रहेगी। धन्यवाद।